नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Dr. Anant Rathi, मनोचिकित्सक एवं नशा मुक्ति विशेषज्ञ, बीकानेर राजस्थान से। दोस्तों, आज हम बात कर रहे हैं एक काफ़ी कॉमन साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम की, जिसके बारे में बहुत से मरीज आकर के बताते हैं कि डॉक्टर साहब, हम ओवरथिंकिंग की समस्या से परेशान हैं। जब भी हम कोई काम कर रहे होते हैं, हमारे दिमाग में अचानक से एक विचार आता है और फिर विचार से उस विचार से एक अगला विचार, उस अगले विचार से एक अगला विचार, उस तरह एक कड़ी, एक चेन बहुत लंबी बन जाती है। हम जिस मूल काम को कर रहे थे वो तो हम भूल जाते हैं और उस विचार में इतने मशगूल हो जाते हैं कि खो जाते हैं, हमारा काम समय पे नहीं हो पाता। उन विचारों की वजह से हमें टेंशन हो जाती है वो अलग, क्योंकि एक से एक, एक से एक Anxiety से रिलेटेड विचार, ज़्यादातर जिसमें हमें टेंशन हो रही हो या कोई हमें लाइफ में परेशानी हो रही हो, अब हम क्या करेंगे, कैसे ठीक होगा, क्या होगा कि नहीं होगा, मुझसे क्या किया जा सकेगा, मैं इस करने के लायक हूँ या नहीं हूँ, इस तरह विचारों की एक श्रृंखला, एक चेन सी बन जाती है और हमारा समय कब बीत जाता है हमें पता ही नहीं चलता। और इस ओवरथिंकिंग की वजह से दिमाग हमारा इतना गर्म हो जाता है और हम कुछ भी सही नहीं सोच पाते हैं कि हमें क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। बस इसी विचारों की उधेड़ बुन में हम जो है हमारी सारी ऊर्जा, हमारी सारी एनर्जी को ख़त्म कर देते हैं। और फिर उस <clears throat> विचारों के अत्यधिक आने की वजह से एक तो हमारा सर दर्द होना शुरू हो जाता है, दूसरा बहुत ज़्यादा Anxiety, बहुत ज़्यादा घबराहट हमें होने लगती है और उस घबराहट में कभी-कभी हमें बहुत ज़्यादा पाल्पिटेशन यानी हमारी धड़कन तेज़ हो जाती है, कभी-कभी हमें सीने में भारीपन भी महसूस होने लग जाता है। तो ये जो एक विचार शुरू होते हैं, ये सिर्फ ना सिर्फ हमारा समय ख़राब कर रहे हैं या हमारी प्रोडक्टिविटी, हम जो काम कर रहे हैं उससे हमें ख़राब कर रहे हैं, बल्कि हमारे हेल्थ को भी ख़राब कर रहे हैं। बार बार इन विचार आने के कारण हमें टेंशन हो जाती है, टेंशन की वजह से हमारा बीपी बढ़ जाता है, कभी-कभी हमें सीने में भारीपन महसूस होने लग जाता है, कभी हमारा पेट डिस्टर्ब हो जाता है, उसमें गुड़गुड़ होने लगती है, या खाना नहीं पचता है, या भूख नहीं लगती है, हमारा पल्स रेट हाई हो जाती है, हमें अपनी धड़कन महसूस होने लग जाती है। तो इस तरह से इन विचारों के कारण ना सिर्फ हमारा समय खराब हो रहा है, हमारी प्रोडक्टिविटी ख़राब हो रही है, बल्कि हमारा स्वास्थ्य भी, हमारी फिजिकल हेल्थ भी ख़राब हो रही है। तो डॉक्टर साहब, इन विचारों से हम कैसे निजात पाएँ, कैसे इनसे हम छुटकारा पाएँ, इस बारे में आप हमें बताइए। तो दोस्तों, मैं आपको बताना चाहता हूं कि इस ओवरथिंकिंग को सबसे पहले हमें ये समझना होगा कि ओवरथिंकिंग जो है वो मतलब इटसेल्फ प्रॉब्लम है। बहुत लोग क्या होते हैं, जैसे किसी प्रॉब्लम में है, किसी टेंशन में है, किसी तनाव में है, उनकी लाइफ में कोई स्ट्रेस है, तो वो क्या है फिर उस पर सोचना शुरू कर देते हैं कि इस प्रॉब्लम से क्या-क्या नुकसान हो सकते हैं, ये प्रॉब्लम कैसे आई, क्या मैं ही काबिल नहीं हूँ, या मेरे से हो पाएगा या नहीं हो पाएगा। इस तरह उसके प्रॉब्लम के बारे में बहुत ज़्यादा सोचना शुरू कर देते हैं। इसको कहते हैं नेगेटिव ओवरथिंकिंग। हमें ये समझना है दोस्तों कि ओवरथिंक करने से यानी ज़्यादा सोचने से किसी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन नहीं होगा, बल्कि एक नई प्रॉब्लम शुरू होगी जिसे हम कहते हैं Anxiety डिसऑर्डर्स। जी हाँ दोस्तों, जब हम ज़्यादा सोचेंगे किसी चीज़ के बारे में तो उससे प्रॉब्लम का सॉल्यूशन नहीं निकलना, बल्कि हमें क्या सोचना है कि इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन कैसे निकाला जाए। अगर हमें पता है कि प्रॉब्लम ये है और अब हमें इसका सॉल्यूशन निकालना है तो सॉल्यूशन के बारे में सोचें, हमें क्या करना है, क्या करना है। मान लो हमारे हाथ में इसका सॉल्यूशन निकालना है, भाई ये काम कर लेने से इसका प्रॉब्लम का सॉल्यूशन हो जाएगा, तो उस काम की तरफ कदम बढ़ाएं। हम उस काम को करने के लिए एक प्लान बनाएं कि मेरे को इससे मिलना है, फिर वहाँ जाना है, फिर ये काम करना है, फिर वैसा उसको मैं कह दूंगा तो ये मेरी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। या तो ये, या वो प्रॉब्लम अगर हमारे कंट्रोल में नहीं है, वो परिस्थितियाँ हमारे कंट्रोल में नहीं है, हमसे वो मैनेज नहीं हो सकती है, तो हमें उस प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए किसी उचित व्यक्ति की सलाह लेनी चाहिए जो उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने की आपको राय दे सके। कोई बुद्धिजीवी हो, कोई एक्सपीरियंस्ड पर्सन हो, कोई ऐसा व्यक्ति जो आपका वेल विशर हो, जो इन चीज़ों से काफ़ी गुजर चुका हो, जिन्हें एक्सपीरियंस हो, उन व्यक्तियों से जाकर के हमें सलाह लेनी चाहिए कि मेरे को ये ये चीज़ की दिक्कत आ रही है, अब इसको सॉल्व करने के लिए मैं क्या करूं। वो जो सलाह देंगे उस सलाह को अप समझिए, फिर उस पे उसका एक प्लान बनाइए कि मेरे को इस इस काम को ऐसे करना है और उस प्लान को एग्जीक्यूट कीजिए, उससे वो प्रॉब्लम सॉल्व होगी। ओवरथिंकिंग से कभी भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होगी, बल्कि ओवरथिंकिंग इटसेल्फ अपने आप में एक प्रॉब्लम है। जब भी हम ओवरथिंकिंग प्रॉब्लम के बारे में करेंगे प्रॉब्लम बढ़ेगी। आपको थिंक करना ही है तो सॉल्यूशन के बारे में कीजिए। प्रॉब्लम ये है, इलाज क्या है, उस चीज़ को बारे में सोचिए। हमें आता है इलाज करना, कैसे करेंगे, प्लान बनाइए। हमें नहीं आता है, किसी से हेल्प लीजिए, प्लान बनाइए और उस काम को कर दीजिए। करने को किसी काम के करने से उस प्रॉब्लम का हल निकलेगा, सोचने से कतई हल नहीं निकलेगा, बल्कि एक Anxiety डिसऑर्डर की नई प्रॉब्लम खड़ी हो जाएगी। अब हम बात करते हैं कि और क्या कर सकते हैं इस बारे में। जब हमें ओवरथिंकिंग होने लग जाए तो सबसे पहले हमें सोचना है कि जो भी हम सोच रहे हैं ज़्यादा, वो क्या रैशनल है, वो क्या वास्तव में इतना सोचने लायक है, क्या ये इतनी गंभीर समस्या है कि मैं इसको इतना समय दूं, क्या ये आ, समस्या वास्तव में मेरे जीवन को इतना ज़्यादा प्रभावित कर सकती है, क्या मेरा सोचना इस बारे में इतना सही है, या या ये एक छोटी सी प्रॉब्लम है जिसको मुझे इतना समय नहीं दिए, देना चाहिए। तो इस तरह इस प्रॉब्लम को हमें सोचना चाहिए कि इस प्रॉब्लम के बारे में मुझे कितना समय देना है, क्या मेरा इसको अत्यधिक सोचना जायज है, कहीं मैं फिजूल ही तो इस बारे में बहुत ज़्यादा नहीं सोच रहा हूँ। तो इस चीज़ को हमेशा ध्यान रखना चाहिए कि फिजूल की बातों को सोचने में समय बिल्कुल नहीं वेस्ट करना चाहिए। ये चीज़ ये चीज़ तो ऐसे हो जाएगी और ख़त्म बात, इसको हम तब कर लेंगे। बहुत ज़्यादा उसको ध्यान देना ही नहीं, अटेंशन देना ही नहीं, अपना समय उसको देना ही नहीं है। तो फालतू की बात को जिसका कोई वजह नहीं हो उस बात को हमें सोचना है ही नहीं। नंबर तीन जो हम कर सकते हैं वो ये है कि हम थिंकिंग के लिए एक टाइम रख सकते हैं। मान लो आपको कोई चीज़ के बारे में सोचना है कि भाई ये काम कैसे करेंगे। अब आप, एक तो तरीका है कि आप पूरे दिन उस बारे में जो भी काम कर रहे हैं उसके बीच बीच में सोचते रहें। एक ये तरीका है कि यार इस बारे में मुझे कुछ सोचना है तो एक काम करते हैं, आज शाम को पाँच से छः मैं थोड़ा फ्री हूँ तो उस दौरान मैं इस बारे में थोड़ा सा सोचूंगा, देखते हैं क्या कर सकते हैं। इस इस तरह से हमें अपने मन में, अपने दिमाग में एक टाइम टेबल क्रिएट कर लेना है कि हमें कब इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन सोचना है। बाकी पूरे दिन अपना काम कीजिए, जब आपको ये समय मिले उस समय आप उस चीज़ को सोचिए। बार बार अगर विचार आ रहा हो प्रॉब्लम से संबंधित तो एक काम और कर सकते हैं कि आप छोटी डायरी अपने पास रख सकते हैं, अपनी टेबल पे रख सकते हैं, अपनी पॉकेट में रख सकते हैं। मान लो एक ही विचार बार बार, एक ही प्रॉब्लम से संबंधित विचार बार बार आ रहा है तो आप उसको नोट डाउन कर लीजिए। नोट डाउन करके और उसको ये लिखिए, इस प्रॉब्लम के बारे में मेरे को शाम को पाँच से छः सोचना है, इसका क्या सॉल्यूशन किया जा सकता है। तो जब आप एक बार लिख लेंगे तो दिमाग अपने आप उसमें फीडिंग हो जाएगी कि चलो इसके बारे में वो समय निर्धारित है, उसके बारे में उस समय सोचा जाएगा। तो दिमाग में अपने आप उस विचार के आने की फ्रीक्वेंसी कम हो जाएगी। अपने आप को किसी और इम्पॉर्टेंट काम में व्यस्त रखिए, आप इस प्रॉब्लम का जो है बार बार आना अपने आप ही कम हो जाएगा। एक और तरीका कर सकते हैं हम, जब भी बार बार विचार आए तो अपने मन में जोर से हम दोहरा सकते हैं स्टॉप। जब हम अपने मन में जोर से स्टॉप दोहराएंगे तो मन एक बार अपने आप रुक जाएगा। दिमाग में ये अपने आप मैसेज आएगा कि ये विचार मुझे सोचना अभी नहीं है, इसको हम बाद में सोचेंगे, जो हमारा थिंकिंग टाइम है उसके बारे में सोचेंगे। तो इन सब चीज़ों से हमें जो है, हम ओवरथिंकिंग की प्रॉब्लम से निजात पा सकते हैं दोस्तों। हंड्रेड परसेंट ट्रीटमेंट हो सकता है ओवरथिंकिंग का, बस हमें समझना है कि किसी भी समस्या को सोचने से निपटारा नहीं होगा, उस समस्या का निपटारा उस समस्या का हल के बारे में सोचने से होगा, नंबर एक। नंबर दो, उस समस्या को हमें कितनी इंपॉर्टेंस देनी है, कितनी तवज्जो देनी है, ये हमें डिसाइड करना आना चाहिए। छोटी मोटी प्रॉब्लम है, हमें उसको बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं देनी, बड़ी प्रॉब्लम है, हमें उसको इंपॉर्टेंस देनी है। किसी भी प्रॉब्लम का हल निकालने के लिए हमारे पास एक फिक्स समय होना चाहिए कि इसके बारे में मैं इससे बात करूंगा, इस समय जाकर के मिलूंगा, वहाँ मेरी प्रॉब्लम का सॉल्व हो जाएगा। तो वो एक समय फिक्स होना चाहिए। नंबर चार, अपनी डायरी में इस प्रॉब्लम को लिख सकते हैं, जो भी प्रॉब्लम आपको परेशान कर रही है, ताकि हम उसको बाद में भूल नहीं जाएं और समय आने पे उसका निपटारा कर दें। या अपने मन को खुद ही जोर से स्टॉप बोल करके रोक सकते हैं, अपने थॉट्स को, अपने ध्यान को, अप-, अपने मन को किसी और इम्पॉर्टेंट काम में डाइवर्ट कर सकते हैं, जिससे आपकी ओवरथिंकिंग की प्रॉब्लम अपने आप धीरे-धीरे कम होती जाएगी। आशा करता हूं दोस्तों आपको मेरे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगी होगी। मेरे इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।